किया रहा, what is the quantity, अच्छा, कुछ बच्चे समझते नहीं, quantity क्या होती, मैं आपको बता दूँ बच्छो, quantity का मतलब physical quantity, ठीक है ना, physical quantity जैसे velocity, exhalation, displacement, momentum, force, यह सब क्या है, physical quantities है, तो कह रहा कि, what is the quantity, which is measured by the area occupied below the velocity time graph, अब ध्यान सा बच्छो चेकरिये, कह रहे हैं, कि अगर time graph, बना लिया है, आई यह जड़ा बनाते हैं, velocity time graph, आपकी सहूलियत के लिए, ठीक है, आसानी के लिए, मैं बनाता हूँ, velocity time graph, of, वीटी ग्राफ, वीटी मतलब velocity time, ठीक है, मैं बनाने जा रहा हूँ, velocity time graph, of, uniformly moving body, यूनी, uniformly moving body, मतलब, या फिर आप बोल सकते हो, वीटी ग्राफ, of, a body, of, a body, which is in, which is in, uniform, which is in, uniform motion, एक ऐसी body, जो uniform motion कर रही हो न, उसका velocity time graph पर यहाँ पर आपको बना के दिखाता हूँ, यहाद है, last question ही तो शायद था है, उसमें ग्या होता था, ध्यान सरे चकरो बच्छो, यह और देखिए बच्छो, velocity time graph of a body, which is moving in uniform motion, in straight line, in, straight line, क्योंकि मैंने आपको बताया है, जब body straight line में चलती है, तो जो उसकी velocity होती है, वही उसकी, velocity का जो magnitude होता है, वही speed होता है, कई questions में हमने आपको बताया हूँ है, ओके, चलिए बहुत बढ़िया, अब देखिए, इसका ज तो देखिए, time T is equals to one पर देखिए, यहां, one, two, three, four, जिकना, one, two, three, four, यहां क्या चलना है, वाइकस पर क्या चलना है, velocity in meter per second, टेखिए ना, velocity, बीगा मतलब, velocity, पूरा लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीकना, velocity in meter per second, और एक्स एकस पर क्या चलना है, पच्छों, time in seconds, तो यहां पर one, यहां पर two, यहां पर three, यहां पर four, इतना काफी रहेगा, ठीकना, चलना, देखो, माल लो बच्छों, जब आपने इस, जो भी object चल लाइए, इनिफोर मोशन कर रहा है, straight line में, जब आपने इसको time T is equals to zero, पर देखा है, यहां zero है, तो इसकी speed कितनी मिली, य time T is equals to two, पर भी speed कितनी है, four, time T is equals to three seconds पर भी speed, या फिर लास्टी कितनी, four meter per second, ठीक है, यह देखिए, यह graph आएगा, ठीक है, जो की time access कि क्या होगा, parallel होगा, ठीक है, अब उन्होंने आप से क्या पूछा है, उन्होंने आप से पूछा है, ध्यांसर चक्री अप्छों, उन velocity time graph, ठीक है, velocity time graph तो यह ही है, time देखते गए, और velocity हर बार कितनी आ रही थी, four meter per second, four meter per second, four meter per second, इसका मतलब, body equal interval of time में equal distance जा रही है, हर एक second में, वो four meter जाती, हर एक second में, वो four meter, भाई, velocity का क्या मतलब है, straight line में जा रहे है, तो velocity का मतलब, speed, और speed का मतलब क्या होता है, distance travel per unit time, तो four meter per second, अगर इसकी speed है, तो इसका मतलब क्या है, four meter per second का क्या मतलब है, हर एक second में four meter, हर एक second में four meter, सही है न, तो यह uniform motion का example है, अब इस, यह जो velocity time graph है, यह वाला उच्छो, यह जो line है, यही वीटी graph है, यही क्या है, वीटी graph को show कर रहे है, ठीक है, न, वीटी graph के below, यानि कि इसके नीचे, जो area आता है, उसको, वो कौन सी quantity को बताता है, आईए हम आपको निकाल के दिखाते हैं, बास समझा रहा, बच्छो मान लो, केवल time is equals to four seconds तक हम लोग देखते हैं, ठीक है न, तो इतना graph हम यहां से हटा देगे, केवल हम कहां तक consider कर रहे हैं भी, time is equals to four तक, अरे कहीं तक भी ले सकते हैं, लो, time is equals to three तक ले लो, क्या देखकत हो जाएगी, बताओ लो, यह ऐसे, अब ध्यान से चेक करो, बच्छो, एग्राफ चलो आगे भी जा रहा है, हमने के वल time is equals to three तक consider गया तो यह जो graph है, इसके below जो area आ रहा है, यह वाला area, बच्छ अब हम time is equals to three तक बस चेक कर रहे है, तो ध्यान सरा चेक करिए, आपको एक rectangle नज़र आएगा, यह वाला point हो गया O, ठीक है, यह वाला हो गया A, यह वाला हो गया B, और यह वाला हो गया आपका C, तो इस rectangle का area निका लिए, तो यहाँ पर ध्यान सरा चेक करिए बच्छो, area of rectangle द्यांसरा चेक करिए, area of rectangle, A, B, C, O, A, B, C, O, का area निकालो, मच्छो area कैसे निकाल रेक्टेंगल का, length into breath, या फिर इसको length ले ले उसको ब्रेट उसको ब्रेट उससे फर्क पड़ता नहीं, तो यह होगी length, अब दो बच्छों, यह length में क्या आ रहा है, टाइम आ रहा है, च चेक करो, breath में क्या लोगे, 4, ठीक है, या फिर आ बोल सक्तो, length में 4 लेंगे, और breath में क्या लेंगे, 3, कुछ भी बोल सकते हो गई, है, तो चलो, योगे length, योगे breath, तो breath कितनी बताई है, 4, 4, क्या, meter per second, क्योंकि बच्छों, यहाँ पर, जो इसकी length है rectangle की, यह, कहां से आ यह, और breath इसकी कहां से आ रही है, यह, velocity से आ रही है, सही ना, तो यूनिट के साथ लिखिये, मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूं, तो breath इसकी कितनी 4, meter per second, ऐसा करोगे न, second से second क्योंकि यह, कट जाएगा, धहां से जाकरो, 3, 4, क्या हो गया, 12, और यूनिट क्या बची मीटर बची, यूनिट क्या बची, मीटर बची, एक बाद बताओ बच्चों, किसकी यूनिट होती है, मीटर, तो जवाब है displacement की, distance की, सही है न, इसका मतलब, जब velocity, velocity time graph के under, या velocity time graph के below जो area होता, जब वो area हम calculate करते हैं, तो वो area जितना भी आता है, वो किसको बताता है, व distance को बताता है, या फिर वो displacement को बताता है, ठीके न, जब वो exam में आप से बोलेंगे न, धान सुनिए, जब वो exam में आप से बोलेंगे कि time और यहाँ पर speed उन्हों रख दी, जब बोलेंगे speed time graph का जो area under the curve आता है, area under the curve या area below the curve, जब speed और time की बात करेंगे, तो उनका product कितना आ जाएगा, वो भी मीटर में आएगा ना, सही है, तो उस टाइम आप बोलोगे speed time graph के बिलो जो area होता है, वो distance को बताता है, speed time graph के बिलो यह जो area होता है, किसको बताता है, distance को, ठीक है, लेकिन जब वो पूछेंगे आप से velocity time graph के below area, तो आप distance निए बोलेंगे, आप displacement बोल अपॉन में क्या, time, सही है, cross multiplication कर आओ, तो velocity into time is equals to क्या जाएगा, displacement, velocity into time is equals to work, displacement, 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 सही न, तो धाम सरा चक्रो, हमने क्या किया, हमने यहाँ पर, यह क्या था बताई, यह time था, 3 second क्या था, time था, और यह क्या था, यह velocity तो थी, 4 meter per second, तो time into velocity, या फिर velocity into time आपने किया था, तो आपको क्या मिलेगा, velocity into time से, displacement मिलेगा, तो यह जो answer आया है, यह क्या है आपका, displacement आया है, ठीक है, लेकिन यही पर, अगर वो लोग speed versus time graph आपको दे देते, तो answer क्या आता, speed into, क्या, time, या फिर time into, speed, और time into speed क्या आता है, distance आता है, क्योंकि आपको पता है, speed का formula आपको स्पीड क्या होता है, यह speed is equals to what, distance by time, cross multiplication करा दो, यह इधर चला जाएगा, तो distance कितना आ जाएगा, distance आपका क्या, speed into time, लेकिन इक बाद बता दूं, सुम लोग चूंद आन से, मैंने आपको इस graph में क्या दिखाया, मैंने आपको पहली बोल दिया, तो body straight line में चल रही है, औ और एक ही direction में चल रही है, और गिवन direction, direction नहीं change कर रही है, तो जो distance होगा, वही तो displacement होगा, यानि कि area below the velocity time graph is time, according to this graph, हम displacement भी बोल सकते हैं, और distance भी बोल सकते हैं, कोई doubt है बताईए, अगर आपके concept नहीं clear है, please chapter follow करिए, या NCIT के solution को ही शुरू से follow करिए, आपको सारे concept clear ह हो जाएंगे, ठीक है, जो बच्चे नहीं चीज़ें समझपा रहे है, प्लीज बच्चो शुरू से देखिए, पेंट comment चेक करिए, वहाँ playlist दिया हुए, ठीक है न, time देना पड़े का ऐसा short में नहीं चीज़ें समझ में आएंगी, ओके, तो ये चीज़ होगी, को doubt है, अरे बहुत सारे एक्जांपल ले सकते हो, हाँ, माल लो कोई velocity time graph ऐसा है, इतना सभी बच्चे कॉपी कर ले हाँ पर, इतना सभी बच्चे कॉपी कर ले मैं हटा दूँगा, चलो, देखो चला, एक example आईए हम आपको दिखाते हैं, ठीक है न, और इसके बहुत सारे सवाल हम हमने एक्जांपलर में solve कराए हैं, यहाँ पर देखी तरह, एक्जांपलर हम पहले ही solve करा आचुके है, पेंड कमेंड में आप देख सकते हो, यह देखे बच्चों यह टाइम है, सही है, और यह velocity है, time हमने कि में लिया बताइए, second में, और velocity हमने लिए यहाँ पर मीट पर, ठीक है, और यहाँ पर 1, या फिर ऐसे यहाँ पर 2, यहाँ 4 है, ठीक है, और यहाँ 6 है, correct, हमने बोला time T is equals to 4 पर, यहाँ पर 8 है, time T is equals to 4 पर, body कितना displacement कर चुकी है, तो आप क्या करोगे, time T is equals to 4 पर, एक लाइन रो करोगे, जो की time access के क्या होगी, पर्पेंडिकुलर, अर वीटी ग्राफ था कि निये, तो बच्चों वीटी ग्राफ के अंडर एरिया हमको निकालना था, पता है कहा किये हरो, आप end points एक परपेंडिकुलर डाल दिया, end point का मतलब है कि end point कैसे पिचानते है, या तो ग्राफ जहाँ पर end हो रहा हो वहाँ पे, और या तो time वो decide कर दे है, जैसे कि time T is equals to 3 उन्होंने बोला, तो हमने यहां से लाइन है से खीज़ दी, जो कि एक success पर क्या है, time access पर क्या है, पर पेंडिकुलर दे बाल समझाएंगे, यह ग्राफ ऐसे सीधे चला जा रहा हुता, और वो हमको बोलते कि time T is equals to 4 पर कितना displacement कर चुकी है बोडी, तो ह time T is equals to 4 से, आगे भी time ऐसा दिया रहता, 5 हां और 6 और यहां पर आपके velocity भी और दी रहती, 10, 12 ऐसे करके, ठीक है, बट हम क्या करते है, time T is equals to 4 से एक line ड्रो करते है, जो की time पर क्या होती, perpendicular time access पर ठीक है, अब यह graph को इस point पर काटती, इसका नाम A रख दीजे, इसका नाम A below area कितना आएगा, अगर मैं आप से पूछू, तो पहले तो आप, यहां से line draw कर लिएगा dot dot करके, और इसके below, मतलब यह नीचे वाला area यह हो जाएगा, इस line से बाहर नहीं जाना है, को doubt है, यह area आपको क्या देगा, displacement देगा, ठीक है, displacement by the body, है ना, displacement by the body, और यह displacement उसने कित विटिग्राफ के under जो area होता है, क्या बच्छों आप triangle A, B, O का area नहीं निकाल सकते हैं, बहुत easy, हाँ, तो displacement हमको यहां कैसे मिलेगा, displacement हमको यहां कैसे मिलेगा, displacement हमको मिलेगा, area under curve, या area under graph, area under the VT graph, याने कि area of triangle, what, A, B, O, चलिए निकाले, area formula क्या होता बच्छों, triangle का, half into base into height, to half into base कितना है, 4, 4, second, 4, second into height क्या है, यह height है, A, B, कितनी है, चेकरो, 8, 8, यहापे, ठीक, यह नहीं पता चला है, यहां से dot dot करके हाथे लियो, ठीक, तो यह A, B कि लेंद कितनी हो जाएगी, 8, 8, क्या, meter per second, meter per second, second से second क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है, 21, 22, 22, 24 2, 8, कितना आगया, 16, 16 क्या, meters, तो displacement कितना कर चुकी body, 16 meter, समझ यह कैसे करते हैं, ठीक है, बहुत सारे questions, exampler में कराये हुए है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, प्रेक्टिस करिए बच्चों, सकी lectures में भी कराये हुए है, जहाँ क्लास कराई हुई है, और अभी solution में कहीं पर आए अगर जो एरिया होता है, उसको अगर हम किसी भी तरीके से मेजर कर ले, तो वो एरिया हमेशा आपको क्या देगा, displacement देगा, को डाउट है, बताईए, अब एक चीज और यहीं पर बताना चाहता हूँ, देखे बच्चों, कुछ ग्राफ ऐसे भी आते है, यहाँ पर time होता ह एरिया हमें समझ में नहीं आता है, क्योंकि यह वाला फिगर तो ट्रेंगल दिख रहा था, यह तो रेक्टेंगल दिख रहा था, तो उसका तो एरिया निकाल लिया, फॉर्मला लगा के, ठीके न, वहाला लेंथ इंटू ब्रहती हाँ यहाँ पर, हाफ इंटू बेस निकालने, तो यह निकालेंगे हम इंटिग्रेशन से, क्लास 12 में सीखेंगे, ठीके न, तब भी आपको यहाँ पर भी डिस्प्लेस्मेंट मिल जाएगा, अभी नहीं पढ़ेंगे, हम इसको 12 में पढ़ेंगे, ठीके न, यह 11th क्लास में पढ़ेंगे, ठीके न, चलिए